हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? जैसा कि आप लोग जानते हो कि <clears throat> NEET JEE में जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नॉर्मली जहाँ से वेटेज ज़्यादा होता है, नॉर्मली छोटे छोटे क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं, बहुत ही छोटे छोटे टॉपिक जो हम, हम जनरली इग्नोर कर देते हैं, वहाँ से जनरली नॉर्मल क्वेश्चन बनते हैं। जैसे कि हीट ऑफ हाइड्रोजन हुआ, heat of combustion हुआ, हाइब्रिडाइजेशन हुआ, बॉन्ड ऑर्डर, बहुत सारे छोटे कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा रखे हैं। और विद इन अ सेकंड में या फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत कम टाइम होता है आपका, बहुत सारे लोगों से कंपटीशन होता है, तो विद इन अ सेकंड में आपको कैसे चीज़ों को सॉल्व करना है, कैसे वो टाइम को कम करके चीज़ों को जल्दी से टैकल आउट करना है, प्रॉब्लम को कैसे रिट्रेस करना है, उस चीज़ को मैं जल्दी से जल्दी आपको सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसा कि बहुत सारे वीडियोस हमारे जा चुके हैं, अगर किसी को कोई अभी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट कर सकते हैं। जैसा कि आज एक नया टॉपिक है heat of combustion. तो जनरली heat of combustion क्या होता है, जैसे भी किसी भी कंपाउंड के या कार्बनिक कंपाउंड को हम जब वन मोल कंपाउंड को बर्न आउट करते हैं इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो कितनी मोल हीट क्या होती है, रिलीज होती है, that is called what, heat of a combustion. तो heat of combustion बेसिकली हमें stability पे भी ये भी डिपेंड करता है, जैसे कि हीट ऑफ हाइड्रोजन मैंने पढ़ाया था, और जनरली जो heat of combustion हम मेंशन करते हैं वो नंबर ऑफ कार्बन और हाइड्रोजन पे डिपेंड करता है। तो कैसे हम किसी भी कंपाउंड का heat of combustion within a second कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। Heat of combustion is directly to number of carbon, sorry number of carbon and hydrogen, right now, and again one upon stability, right. ये कॉन्सेप्ट आपको याद होना चाहिए, ठीक है। इन दोनों पे आप क्या करते हो, heat of combustion को कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। First of all you will see the number of carbon and hydrogen. Number of carbon ज्यादा होंगे, हाइड्रोजन ज्यादा होंगे, तो heat of combustion की वैल्यू अल्टीमेटली ज्यादा होगी। एंड नेक्स्ट वन, अगर stability आपकी, stability मतलब क्या है, अगर किसी कंपोनेंट की stability ज्यादा होगी तो heat of combustion कम होगा, इनवर्स रिलेशन है। लेकिन अगर कंपाउंड अनस्टेबल होगा तो heat of combustion क्या होगा, उसका ज्यादा होगा। इसका रिवर्स सोच के देख लो, आप खुद ही सोचोगे कि stability है, stability जितनी ज्यादा होगी that is a reverse जाएगा ना, रिवर्स इफेक्ट आएगा, यानी इनवर्स रिलेशन है इसके साथ। तो यानी कि stability जैसे जैसे बढ़ेगा heat of combustion कम हो जाएगा, तो अल्टीमेटली हम हमें heat of combustion को बढ़ाना है, तो stability कम हो जाए, यानी मॉलिक्यूल क्या हो जाए, अनस्टेबल हो जाए। और जब मॉलिक्यूल अनस्टेबल हो जाता है तो heat of combustion क्या हो जाता है, ज्यादा हो जाता है। अब इस चीज को कैसे पेपर में पूछा जाएगा, कैसे क्वेश्चन जो है आपके इंटरेस्ट में पूछे जाते हैं, उस पर बात करते हैं, वहीं से आप सीख पाओगे कि कैसे। जब तक आप उसका एप्लीकेशन नहीं सीखोगे तब तक आपको पता ही नहीं चलेगा कि कैसे क्या करना है। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन मैं डिजाइन कर रहा हूँ, देखिए ध्यान से, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन मान लीजिए मैंने एक यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन दिया, next question and this one, ठीक है, ऐसा कुछ क्वेश्चन डिजाइन किया मैंने ऐसा, ठीक है। यहाँ पे देख रहे हो नंबर ऑफ कार्बन चेंज हो रहा है, यहाँ पे कितने कार्बन आप लोग काउंट कर सकते हो, दो कार्बन, यहाँ पे कितने कार्बन है, तीन कार्बन, यहाँ पे कितने कार्बन है, एक दो तीन चार, चार कार्बन है, यहाँ पे कितने कार्बन है, एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन है। तो जितने ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन होंगे उतना ज्यादा आपका heat of combustion होगा। बेसिकली आप देख सकते हो यहाँ पे नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है तो उसकी heat of combustion ज्यादा होगी, फिर इसका, फिर इसका। विद इन अ सेकेंड आपने सॉल्व कर लिया, बहुत आसान था, बहुत बेसिक बेसिक सा क्वेश्चन था कि नंबर ऑफ कार्बन आपके ज्यादा होंगे तो नॉर्मली आपका heat of combustion ज्यादा होगा, ज्यादा नंबर ऑफ हीट, ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड यानी कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा बनेगा, एंड वाटर के मॉलिक्यूल्स भी रिलीज होंगे, ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन, ज्यादा number of water molecule release हो, रिलीज होने वाले हैं, that is a heat of combustion. Next one अगर हम बात कर रहे हैं, ये तो बहुत बेसिक्स था।
अगर हम बात करते हैं कुछ इस तरह के कंपाउंड की डिजाइन करते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने एक कंपाउंड ऐसे लिखा एंड नेक्स्ट कंपाउंड अपने डिजाइन करते हैं कुछ इस तरह से, this one and next one again design to this one, this type, जैसे कि ऐसा डिजाइन करने वाले अपने कंपाउंड इस तरह से, ठीक है। मान लीजिए मैंने ऐसा कोई कंपाउंड डिजाइन किया, ठीक है। तो यहाँ पे first of all we will calculate the carbon, one two three four, यहाँ पे फोर कार्बन है, one two three four five, one two three four five, ठीक है। वन एंड टू में अगर हम कंपेयर करें तो किसका heat of combustion ज़्यादा, ऑब्वियस सी बात है कि टू वाले, इसका सेकंड वाले का ज्यादा होगा। इसका नंबर कर देता हूं ए बी सी। ऑब्वियस सी बात है कि बी का heat of combustion ए से ज्यादा होगा क्योंकि नंबर ऑफ कार्बन इसमें ज्यादा है। अब बी और सी में क्या करेंगे सर, नंबर ऑफ कार्बन तो बराबर है, तो you will take the stability. कौन कंपाउंड लेस स्टेबल है, जो कंपाउंड लेस स्टेबल होगा उसका heat of combustion ज्यादा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर stability इसकी चेक करें तो इसके, इसके ऑन बिहाफ में देखेंगे अल्फा कार्बन यहाँ पे है, यहाँ पे अल्फा कार्बन, इसको चेक करेंगे तो यहाँ पे अल्फा कार्बन, यहाँ पे अल्फा कार्बन, यहाँ पे अल्फा कार्बन, तीन अल्फा कार्बन है, उसमें हर एक में एच लगे हुए हैं, that is a methyl. आप ध्यान से देखो ये मेथाइल लगा हुआ है, जहां कुछ नहीं लगा होता है, सिंगल ऐसे लिखा होता है, उसको उसके दूसरे एंड को क्या ट्रीट करते हैं मेथाइल, मैंने बताया है कई वीडियो में ये चीज, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं, यहाँ पे क्या कितने हाइड्रोजन लगे हुए हैं, तीन हाइड्रोजन, यहाँ पे कितने हाइड्रोजन लगे हुए हैं, तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं। तो three plus three plus three nine alpha hydrogen हुए, कितने हाइड्रोजन हुए, नाइन अल्फा हाइड्रोजन हो गए। यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे तीन है और यहाँ पे कितने हैं, दो हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल तीन दो पांच अल्फा हाइड्रोजन है, तो यानी कि सबसे कम अनस्टेबल कौन है, दैट इज अनस्टेबल कंपाउंड। ये ज्यादा स्टेबल है, ये अनस्टेबल है, तो इसका मतलब इसका heat of combustion इससे ज्यादा होना चाहिए। तो यानी कि ऑर्डर क्या बनेगा, अगर ध्यान से देखेंगे ऑर्डर, तो बी ज्यादा heat of combustion होगा और then goes to C and this one A, ठीक है। इस तरह से ऑर्डर आएगा। ए सबसे लास्ट में इसलिए आ रहा है क्योंकि इसमें नंबर ऑफ कार्बन ही कम है, हालांकि ठीक है नंबर ऑफ कार्बन कम है तो अगर, लेकिन इसमें तो नंबर ऑफ कार्बन बराबर है, तो अब कौन सा टॉपिक लगेगा सर, stability. जिसकी stability जितनी ज्यादा heat of combustion उतना कम होगा, ठीक है। तो ये क्या है, अनस्टेबल है, उसके कंपेयर में ये अनस्टेबल है, अल्फा कार्बन पे एच कम है, उसके अल्फा कार्बन के ज्यादा है, तो सिंपली बात है कि जो अनस्टेबल होगा उसका heat of combustion ज्यादा होगा, ये अनस्टेबल स्टेबल है तो ये क्या होगा, पीछे चला जाएगा, दैट इज बी का heat of combustion सी से ज्यादा होगा और सबसे लास्ट में क्या होगा, ए। ए को क्यों लास्ट में ले जा रहे हो, क्योंकि सर इसमें नंबर ऑफ कार्बन ही कम है, तो ये तो वैसे ही पीछे जाने वाला है। नेक्स्ट एग्जांपल से हम और डिटेल में इसको समझ, समझने वाले हैं। अगला जैसे मैंने क्वेश्चन कराने वाला हूँ, ये आप देखिए इससे पता चल जाएगा कि क्या बोलने वाला हूँ, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं अगर स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूँ, राइट, जैसे कि मान लो मैंने एक क्वेश्चन लिखा ये, ठीक है, ऐसा कुछ क्वेश्चन लिखा, ठीक है, ये ऐसा कुछ लिखा। आप देख रहे हो जैसे जैसे आगे जा रहे हो आपका नंबर ऑफ कार्बन बढ़ जा रहा है, heat of combustion बढ़ता जाएगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा लॉजिक था, लेकिन कई बार ऐसा पूछ लिया जाता है कि पर C S two heat of combustion, पर C S two, that is what what means पर C S two, पर C S two heat of combustion. तो पर C S two heat of combustion strain पे डिपेंड करता है। जिस मॉलिक्यूल में जितना ज्यादा स्ट्रेन होगा, angle strain that is sixty degree, फोर्टी डिग्री, ठीक है। यहाँ पे 120 डिग्री होता है, लेकिन यहाँ पे 120, लेकिन यहाँ पे 90 आता है, इसमें पूरा 120 डिग्री होता है। तो सबसे कम स्ट्रेन तो इसमें है, सबसे ज्यादा स्ट्रेन इसमें है, यानी पर C S two heat of combustion इसका उल्टा हो जाएगा, that is this one, this one, this one, ठीक है। पर C S two heat of combustion strain पे डिपेंड करता है, ये हमेशा बात याद रखिए। और पर सी एस टू में हीट ऑफ सबसे ज्यादा स्ट्रेन इसी कंपाउंड में है, तो इसमें heat of combustion ज्यादा होगा पर सी एस टू, फिर उसके बाद इसमें, फिर उसके बाद इसमें, फिर उसके बाद इसमें। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये चीज भी आप खासा ध्यान रखा करिए कि जिसमें कंपाउंड में स्ट्रेन ज्यादा होगा heat of combustion ज्यादा होता है, ठीक है। अगला एग्जाम्पल फिर से, अ, रिट्रेस करते हैं, नेक्स्ट वन, जैसे कि अगला एग्जाम्पल हम, अ, इसको देखते हैं, ठीक है। अ, जैसे कि मान लीजिए मैंने एक क्वेश्चन डिजाइन किया कुछ इस तरह से, ठीक है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा बना, ठीक है। एंड अगला क्वेश्चन कुछ ऐसा बना, ठीक है। अब आगे देख रहे हो, जैसे जैसे आप आगे बढ़ रहे हो, that is a notch, this one, जैसे जैसे आप आगे जा रहे हो ना, आप देख रहे हो नंबर ऑफ कार्बन कम होते जा रहे हैं, ठीक है। आपको दिखाई दे रहा है नंबर ऑफ कार्बन, हमें तो दिखाई दे रहा है, आप काउंट करो नंबर ऑफ कार्बन, इतनी छोटी चीजें नहीं बताने वाली होती है, आप नंबर ऑफ कार्बन काउंट कर लिया करो। जहां पे टर्निंग पॉइंट्स होते हैं, बॉन्ड लाइन structures होते हैं, आपको पता होना चाहिए कि नंबर ऑफ कार्बन कहां कहां पे होते हैं, ठीक है। You will see there number of carbon as well, ठीक है। बहुत आसान है, उसमें हाइड्रोजन आपको पता है एक कार्बन की वैलेंसी चार होती है, तो उसमें दो हाइड्रोजन तो होंगे, तो आप हाइड्रोजन लगा सकते हो, वो लगाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे हमें heat of combustion निकालना है। heat of combustion की दो मेथोलॉजी होती है, नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा होने चाहिए और दूसरा stability. stability आप इसमें क्या चेक करोगे, ठीक है, तो आप कार्बन से ही चेक कर लोगे, पहली, पहली प्रायोरिटी तो वही है, तो नंबर ऑफ कार्बन इसमें ज्यादा है, फिर उसके बाद इसमें, और उसके बाद इसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ कार्बन कहाँ है, यहाँ पे, फिर उसके बाद इसमें, फिर उसके बाद उसमें। stability को ये heat of combustion का ऑर्डर कैसे आएगा, ऐसे आएगा। आप कार्बन काउंट कर लो, आपको heat of combustion ऑब्वियस सी बात है मिल जाएगा, तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। और आगे जाने पे नंबर ऑफ कार्बन आपके कम हो रहे हैं, ठीक है, तो ये तो वैसे ही सॉल्व हो गया बिना देखे, ठीक है। अगला एग्जांपल, एग्जांपल से ही आप समझ पाओगे कि कैसे heat of combustion कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। First of all you will count the number of a carbon, after that you will check the stability of carbon will be same. अगर कार्बन सेम हो गए हैं किसी स्ट्रक्चर में तो आप stability से उसका आंसर लाने की कोशिश करो। stability आप चेक करोगे तभी आप बता पाओगे। जैसे मैंने एक कंपाउंड लिखा यहाँ पे दिस वन, ठीक है, ये कंपाउंड मैंने लिखा, ऐसा कुछ लिखा हुआ है। And next one you will see is there, ऐसा कुछ लिखा हुआ है, ठीक है, ऐसा, ठीक है। एंड, uh, ठीक है, ये दोनों कंपाउंड देखोगे तो ये देखो फाइव मेंबर बना, ये सिक्स मेंबर बना है, इसमें स्ट्रेन कम है, इसमें स्ट्रेन ज्यादा है, इस कंपाउंड में स्ट्रेन ज्यादा है क्योंकि नंबर ऑफ तो कार्बन सब में सेम है, ठीक है। Six and goes right now six, तो स्ट्रेन किसमें ज्यादा है सर, इसमें स्ट्रेन ज्यादा है, फाइव मेंबर्ड है, ये सिक्स मेंबर्ड है, सिक्स मेंबर स्ट्रेन कम होता है, फाइव मेंबर में स्ट्रेन ज्यादा होता है। इसको और अच्छे से बनाओ ना तो इसको और भी कर सकते हो, ऐसा कुछ कर सकते हो। एंड दिस वन, ठीक है, देखो और स्ट्रेन आपने पैदा कर दिया, ठीक है, फोर मेंबर बना दिया, फोर मेंबर और इससे और ज्यादा स्ट्रेन पैदा होगा। और अच्छा क्वेश्चन बनाना है तो ट्रायंगल बना दो, साइक्लोप्रोपेन कंपाउंड बना दो, उसमें और स्ट्रेन पैदा हो जाएगा, जैसा कि अभी एग्जांपल मैंने बताया था। तो अब इसी टाइप का फंक्शन आप देखोगे बिना देखे बता सकते हो, ऐसे आएगा सर आंसर, ठीक है। आपने स्ट्रेन पैदा कर दिया ना, तो स्ट्रेन सबसे ज्यादा इसमें थ्री मेंबर में सबसे ज्यादा स्ट्रेन होता है, फिर फोर, फिर फाइव एंड सिक्स, उसके बाद फिर और भी ज्यादा स्ट्रेन, सिक्स मेंबर एक वेल डिफाइंड स्ट्रक्चर होता है जो ज्यादा स्टेबल होता है। सेवन के बाद stability थोड़ा डिक्रीज हो जाती है क्योंकि उसमें भी स्ट्रेन आना स्टार्ट हो जाता है, तो प्लेनारिटी बदल जाती है, ठीक है। तो उसमें भी अपने वीडियो बनाएंगे तो उसके उसमें भी अपने डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन अगले फिर से बात कर लेते हैं।
जैसे मान लीजिए आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा है, हालांकि इसी में से रिवील्ड होकर के क्वेश्चन आते हैं हमेशा ट्विस्ट करके, तो थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट याद रखना होता है, थोड़ा एप्लीकेशन सीखने होते हैं इन सबके, तो आप आसानी से heat of combustion calculate कर सकते हो, राइट। जैसे कि मान लीजिए मैंने एक एग्जाम्पल लिखा, that is this one question, and एक दो तीन चार, ठीक है, पाँच, right. And next one, one two three, one two three four five, one two three four five, right. And next one that is A, and this is goes right now B, and again you will be click the one two three, one two three four five, right. इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर बना हुआ है। ये चीज अगर नंबर ऑफ कार्बन आपके सेम हो जाए और structures आपके बदलते चले जाएं, ठीक है, आइसोमेरिक फॉर्म दैट इज, ठीक है, जैसे जैसे आपके नंबर ऑफ स्ट्रक्चर तो सब में पांच कार्बन है, stability, ठीक है, तो stability से आंसर आएगा। हमेशा याद रखिए अगर कोई कार्बन किसी भी कंपाउंड में ब्रांच बढ़े ना, ब्रांच ब्रांचेस बढ़ते हैं ना, तो stability बढ़ती है, because this compound is goes on a packed, packed like structure. Packing होने बेस्ट वन होता है, उनको चारों तरफ से कंपाउंड घेर के रखे होते हैं तो जाने नहीं देते, तो stability बढ़ती है एक्चुअली ब्रांचिंग से। तो ये वाला कंपाउंड ब्रांच हमको दिखाई रहा है, फिर उसके बाद ये, ये तो ब्रांचिंग दिखाई नहीं दे रहा है, लीनियर स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो उस केस में क्या होता है, उसका रिवर्स हो जाता है, तो जो ब्रांच वाला होता है ज्यादा स्टेबल होगा, और जब ज्यादा स्टेबल होगा तो heat of combustion क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो इसका उल्टा सोच के देखो सर, ये तो कुछ है ही नहीं, ये तो लीनियर है, तो इसका मतलब अगर मैं एबीसी ऑर्डर लिखूं तो आपके क्या बताओगे, ए का heat of combustion ज्यादा, फिर उसके बाद बी का, और फिर सबसे लास्ट में कौन आएगा, सी का। Heat of combustion बहुत आसान होता है, बस आपको थोड़ा माइंड को रिवील आउट करना होता है, कोर को आप समझो, आप कोई भी स्ट्रक्चर डिजाइन कर सकते हो, आप उसका heat of combustion within a second में कैलकुलेट कर सकते हो। जैसे कि दूसरा कंपाउंड में heat of combustion निकालना है, किसी कंपाउंड को बर्न करने वाले, देखिए इसको जरा देखिए, जैसे इसका ये कंपाउंड है तो इसको जैसे अपने को बर्न आउट करना है, राइट, दिस वन, मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपने लिखे ऐसे, uh, ठीक है, जैसे ये कंपाउंड है एंड दिस वन, ठीक है, एंड जैसे कि ये कंपाउंड है अगला, ठीक है, बहुत सिंपल सा है, ठीक है, आप ऐसे बना सक, बना सकते हो आप इसको। तो वही स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट लगेगा, number of carbon and everything will be same as well, ठीक है, तो सेम कॉन्सेप्ट है, स्ट्रेन, स्ट्रेन के साथ जाओगे आप, ठीक है, कार्बन सेम है, सब कुछ सेम है, तो आप स्ट्रेन के साथ जाओगे, विच विल हाईएस्ट स्ट्रेन, और थर्ड मेंबर जो साइक्लोप्रोपेन आप डिजाइन करते हो उसमें स्ट्रेन बहुत ज्यादा होता है, तो स्ट्रेन ज्यादा होगा तो एनर्जी रिवील्ड आउट ज्यादा होगी, यानी कि heat of combustion सेकंड वाले का फर्स्ट से ज्यादा होगा, ठीक है। और दूसरे क्वेश्चन भी आप सोच सकते हो। तो इस तरह से heat of combustion के बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये आपको पता होना चाहिए heat of combustion के कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। जैसे कि <clears throat> अगला क्वेश्चन मैंने डिजाइन किया, मान लीजिए ऐसा कुछ डिजाइन कर सकते हैं अपने, ठीक है, ऐसा मान लीजिए डिजाइन किया एंड वन टू थ्री फोर, फोर में आप डिजाइन कर सकते हो, एंड स्क्वायर डिजाइन कर सकते हो, ठीक है, ये स्क्वायर डिजाइन कर सकते हो। तो इसमें आपने क्या किया, ज़्यादा स्ट्रेन पैदा कर रखा है, इसमें स्ट्रेन बहुत ज़्यादा है, इस कंपाउंड में स्ट्रेन आपके क्या है, बहुत ज़्यादा है। तो स्ट्रेन से भी जनरली क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा। यही मुझे बताना है कि स्ट्रेन से बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं। कई बार आपको कंपाउंड सेम मिल जाएगा, बॉन्ड सेम मिल जाएंगे, आप स्ट्रेन को जब तक नहीं पहचानोगे, जब तक आप उसमें एंगल स्ट्रेन नहीं जान पाओगे, स्ट्रेन दिख जाता है।
साइक्लोप्रोपेन में हाईएस्ट स्ट्रेन होता है एंड जैसे जैसे आप ज़्यादा सिक्स मेंबर तक जाते हो स्ट्रेन कम होता जाता है, राइट, तो stability बढ़ती है एक्चुअली राइट नाउ, ठीक है। तो heat of combustion कार्बन पर डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा आपका कार्बन होगा, जितना ज़्यादा नंबर ऑफ हाइड्रोजन बढ़ते जाएंगे, heat of combustion बढ़ता जाएगा, क्योंकि कंबक्शन करोगे उस कंपाउंड को तो ज़्यादा नंबर ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड, ज़्यादा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल ऑफ वाटर आपको ऑब्टेन्ड होगा, ठीक है। तो दिस वन उतनी इंथैल्पी आपकी रिलीज होगी, uh, मिलेगी हमको, ठीक है, उतना कंबक्शन ज़्यादा होगा उनका। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, बहुत सारे क्वेश्चन को कर सकते हो। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसका पार्ट टू डिजाइन करेंगे, जहां पे बहुत ही एडवांस लेवल के क्वेश्चन होंगे, वहां पे मैं केवल क्वेश्चन कराने वाला हूं आपको एडवांस लेवल पे, और उसमें स्टीरियो को इंक्लूड करूंगा, स्टीरियो केमिस्ट्री के साथ में। उसके लिए आपको थोड़ा सा प्लेन के वेज फॉर्म, डैश फॉर्म, है ना, रिपल्सन्स, थोड़े से कॉन्सेप्ट आने चाहिए। हालांकि मैं थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा, लेकिन पार्ट टू में आपके एडवांस प्रॉब्लम होंगे और वो यहाँ पे डिस्कस करेंगे अपने, राइट। तो वही चीज़ आपको देखना पड़ेगा। इससे पहले आप ये कंबक्शन ढंग से सीख लीजिए, बेसिक्स आपको आना चाहिए एडवांस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो आज का वीडियो हम यहीं पे स्टॉप करते हैं, आप रिविजन करते रहिए, पढ़ते रहिए। Bye bye and take care.